हेलो स्टूडेंट्स, आज आपका क्लास टेंथ का हिंदी का पेपर था, तो जिनका कोड था 801 DF, ये उनका सॉल्यूशन है। आप अपना सॉल्यूशन एक बार चेक कर लीजिएगा, मैच कर लीजिएगा कि आपका पेपर कैसा गया है, और नेक्स्ट पेपर के लिए वेट कीजिएगा, हम उसका सॉल्यूशन भी बहुत जल्द लेकर आएंगे। तो बात कर लेते हैं, पहला क्वेश्चन क्या है, हंस पत्रिका के प्रथम संपादक थे। और हाँ, कमेंट में जरूर बताइएगा आपके बीच में से कितने सही गए। हंस पत्रिका के प्रथम संपादक थे, तो हंस पत्रिका के प्रथम संपादक प्रेमचंद थे। पहले का ए इसमें आपका करेक्ट है। प्रश्न संख्या दो, शुक्ल युग के प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं। शुक्ल युग के प्रसिद्ध उपन्यासकार धर्मवीर भारती हैं, तो दूसरे का बी ऑप्शन आपका करेक्ट है, जिसने बी लगाया है उसे पूरा नंबर मिल जाएगा। प्रश्न संख्या तीन, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? तो नीड़ का निर्माण फिर ये आत्मकथा है, तो तीसरे का बी इसमें करेक्ट है। प्रश्न संख्या चार, चेखव एक इंटरव्यू, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक राजेंद्र यादव हैं। चौथे का ए इसमें करेक्ट है, जिसने ए लगाया है उसका ठीक है। प्रश्न संख्या पाँच, ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार हैं। ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार जयशंकर प्रसाद हैं। पांचवे का सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। प्रश्न संख्या छः, रीतिकाल के रचनाकार हैं। रीतिकाल के रचनाकार, रीतिकाल की रचना है रीतिकाल रामचंद्रिका। छठे का डी इसमें करेक्ट है। प्रश्न संख्या सात, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है, मतलब तार सप्तक किस वर्ष प्रकाशित हुआ? तो 1943 में तार सप्तक प्रकाशित हुआ। प्रश्न संख्या सात का बी ऑप्शन करेक्ट है। प्रश्न संख्या आठ, लोकायतन के रचनाकार कौन है? लोकायतन के रचनाकार सुमित्रा नंदन पंत हैं। आठवें का सी ऑप्शन करेक्ट है। प्रश्न संख्या नौ, बहुरी अकेला के रचनाकार हैं। बहुरी अकेला के रचनाकार कौन है? तो बहुरी अकेला के रचनाकार अशोक वाजपेयी जी हैं। नौवे का एक करेक्ट है। प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ते हैं। रीतिकाल किस समय अवधि में माना जाता है? दसवां क्वेश्चन, तो रीतिकाल सोलह सौ तैंतालीस से लेकर के सोलह सौ अट्ठारह सौ तैंतालीस तक ईस्वी के माना जाता है। दसवें का सी ऑप्शन करेक्ट है। प्रश्न संख्या ग्यारह, हास्य रस का स्थायी भाव, ऐसा क्वेश्चन जो हर किसी को पता है इसका सॉल्यूशन। ग्यारहवें का डी हास। प्रश्न संख्या बारह, जहां पर उपमेय की किसी उपमान से गुणधर्म के आधार पर समानता की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? तो वहां उपमा अलंकार होता है। बारहवें का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। प्रश्न संख्या तेरह, रोला छंद के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती हैं, तो कितनी मात्राएं होती हैं? चौबीस मात्राएं होती हैं। प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, क्लास इलेवेंथ की तैयारी हम अब से बीस दिन बाद स्टार्ट कर देंगे। तो जो भाई भी क्लास टेन की फ्री तैयारी करना चाह, क्लास ट्वेल्थ इलेवेंथ की फ्री तैयारी करना चाहते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा Rksingh Study Centre को। प्रश्न संख्या तेरह का चौबीस है। प्रश्न संख्या चौदह, अनुग्रह शब्द में प्रमुख प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? तो इसमें प्रयुक्त उपसर्ग है अनु, जो स्टार्टिंग में होता है वो उपसर्ग होता है। प्रश्न संख्या पंद्रह, आई प्रत्यय जोड़कर कौन सा शब्द बना है? तो लिखाई बना है, बाद में आई आया हुआ है। पंद्रह का बी करेक्ट है। प्रश्न संख्या सोलह, पंचवटी में कौन सा समास है? तो इसमें द्विगु समास करेक्ट है, सोलह का सी। प्रश्न संख्या सत्रह, सूरज का तत्सम शब्द बहुत आसान है, सूर्य। सत्रहवें का ए। स्वागतम का संधि विच्छेद है सु प्लस आगतम, छोटा सु, छोटे उ की मात्रा, तो अट्ठारहवें का बी करेक्ट है। प्रश्न संख्या उन्नीस, फलात शब्द की विभक्ति एवं वचन है, तृतीया विभक्ति बहुवचन, तो उन्नीसवें का बी ऑप्शन करेक्ट है। प्रश्न संख्या बीस, हस्ती शब्द का, हस्ती शब्द का पुरुष एवं वचन है, हस्ती शब्द का पुरुष एवं वचन कौन सा है? तो इसका सी वाला करेक्ट है, प्रथम पुरुष एक वचन। तो कमेंट करके बताइएगा आपके बीस में से कितने मार्क्स आए हैं, उम्मीद है आपके अच्छे ही मार्क्स आए होंगे। तो ऐसे ही वीडियोस जो आपका नेक्स्ट पेपर होगा उसका सॉल्यूशन आपको तुरंत मिलेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा Rksingh Study Centre को, और क्लास इलेवेंथ की तैयारी हम जल्दी स्टार्ट करवाने वाले हैं जैसे आपका एग्जाम समाप्त होते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।